राहूल गांधी ने वाशिंग्टन में फिर क्या बीजिपी पर बड़ा आटाइप समाज में नफरत फेलाने का आरोप लगाया कहा सभी के पास सभी व्यक्ति और सवाल पूछने क्या आज़ादी होनी चाहिए पियम मोदी की लोग प्रियता के सवाल पर बोले राहूल गांधी कहा कन्या कुमारी से कश्मीर तक घूमा हूँ लोग बेरोजगारी और महेंगाई से बहुत नाराज है लोगों में गुस्सा है राहूल गांधी ने बीजेपी को चुनाव में हराने का किया दावा कहा मैं इसे सहमत नहीं हूँ कि मोदी ये चुनाव पूरी तरह से जीत रहे हैं एक जट विपक्ष बीजेपी को हरा देगा राहूल गांधी ने मुस्लिम लीग को बताया धर्मनिर पेक्षुपाटी प्रेस कॉन्फरेंस में कहा मुस्लिम लीग पूरी तरीके से धर्मनिर पेक्षुपाटी है उनके बारे में गैर धर्मनिर पेक्षुता कुछ नहीं है राहुल गांधी ने पिये मोदी के संसद में सेंगोल को दंडवत प्रणाम करने का उड़ाया मज़ा कहा मैं आपके सामने बैचा हूँ लेटा तो नहीं हूँ राहुल गांधी ने सेंगोल स्थापना को बताया तमाशा राहुल गांधी ने चीन के मुद्दे पर कहा कि सब जानते है अमारिका के स्टैंटफोर्ड उनिवरसिटी में भी राहुल गांधी ने किया था मोदी सरकार पर अटैक कहा शायद मैं भारत में मानानी केस में सबसे ज्यादा सजा पाने वाला शक्स राहुल गांधी ने कहा मैंने कभी सोचा नहीं था कि कभी ऐसा कुछ हो का भार्ठ में विपक्ष कर रहा है संखर्श वरदेश में राहूल के बयानों का संजेर राउत निक्या समर्थन कहा देश की समस्य अभारतियों के सामने रखने में देश का अपमान नहीं अमारिका में राहूल गांधी के दिये गए बयान पर बोले सीम बगेल राहूल गांधी जो बात बोल रहे हैं उसे गंभीरता से लेना चाहिए राहुल गांधी के बचाव में उत्रे कॉंग्रस लेता धीर अंजन चौधरी कहा राहुल ने विदेश में कुछ भी अपशब्द नहीं कहा राहुल पर बीजेपी का पलटवार रवीश अंकर प्रसाद बोले राहुल का विदेश में भारत की छवी खराब करना लक्ष पी-म मोधी की लोग प्रियता स्विकार नहीं कर पाते राहुल गांधी पर बर्ष से रवीश अंकर प्रसाद कहा पूरी दुनिया में भारत के विकास के खलाफ नफरत का बासवार फ्यलाना उनकी प्राथ मिक्ता रवीश अंकर प्रसाद ने कहा पी-म मोधी की लोग प्रियता से राहुल घबराय हुए हैं वो ये स्विकार नहीं कर पा रहे हैं कि नरेंद्र मोधी पी-म है केंद्र मंतरे अनुराक ठाकुर का राहुल गांधी से सवाल 1974 में आपके पिता प्रधान मंतरे थे उत्रप्रतेश में कौंगरिस की सरकार थी तो क्या दलेतों पर अत्याचार हो रही थे राख ठाकुर ने राहुल पर साधा निशाना कहा भारत को अपमानित करने का कोई मौका नहीं छोड़ते क्या इसके लिए टीन फंडिंग करता है। राहुल गांधी पर अनराख ठाकुर का बड़ा अरोब बॉर्डर पर जब चीन घुसपैट कर रहा था वो चीनी अधिकारियों से गुप्त मीटिंग कर रहे थे। यूपी के जिप्टी सेम केश्व फ्रसाद मौर्या ने राहुल पर साधा निशाना कहा भारत विरोधी, मानसिता और सत्ता वियोग सेगर सहे राहुल। कॉंग्रिस और राहुल पर बरसे मंधि प्रदेश के मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चौहान प्रधान मंत्री के लोग प्रियता से घबरा गए हैं, शिश्टा चार भी भूल गए हैं। राश्टे स्वयम सेवक संग के प्रमुक मोहन भागवत का बिना नाम लिये, राहुल गांधी पर हमला कहा देश के बहार भारत को नीचा दिखाने वाले हैं दुश्माई। संग प्रमुक ने नागपुर के क्यारिक्टर में लोगों से एक्टा बनाये रखने की अपेल की कहा सिमाउं पर दुश्मनों को ताकत दिखाने के बजाए हम आपस में ही लड़ रहे हैं। आरेसस प्रमुक ने हिंदू मुस्लिम एक्टा की बात की कहा अब विदेशी तो यहां से चले गए लेकिन इसलाम की पूजा यहीं सुरक्षित चलती रही। मोहन भागत ने हिंदू मुस्लिम सहजीवन का जिक्र किया, कहा सैकरो साल से साथ को ना पहचानते हुए आपस में भेदभाव की नीती कैसे चलेगी। संग प्रमुक ने नए संसत भवन की तारीव भी की कहा संसत के जो विडियो देखने को मिल रहे हैं उन्हें देखकर गौरव कानुभव होता है। मोहन भागतने संसत के आलोचना करने वालों पर निशाना स्राधा काहा पर रिशानी के बाद ये है कि देश में भाशा पंत संप्रदाय और सहूलियतों को लेकार तमाम तरहे के विवाद हो रहे हैं। जब मुकश्मीर के राज़वरी में सुरक्षबल और आतंकवादियों के बीच मुटभेड सुरक्षबल ने इक आतंकवादी को मार गिराया। बढ़ी तीन दिन और पुलिफ साहिल से करेगी पूछतार। और घरों पर सनातनी जंदा फैराने की अपील की हिंदूों के धार्मिक स्थल पर हो रहे हमले को लेका सचेत किया। सपा सानफ़र एस्टी हसर ने बाबा बागेश्वर को दी नसीहत कहा धर्म गुरूओं को इस तरह की सियासी बयान बाजी शोभा नहीं देती। रेसलर्स के समर्थन में आज लगाता दूसरे दिन होगी खाप महा पंचायत हर्याना के कुरुक्षेत्र में बुलाई गई महा पंचायत। रेसलर्स के लिए इंसाफ की लगाई जाएगी गुहार। चाना ने दी चेतावनी कहा बेटियों के सम्मान से समझवता नहीं चाहे इसके लिए एक बार फिर से दिल्ली को खेरना पड़े। राकेश्टिकेत ने सरकार पर लोगों को जाती के आधार पर बाटने का आरोप लगाया कहा रेसलर्स के मुद्धे को राजपूत वर्सिस कूर्चर बनाने की कोशिश की जा रही है। राकेश्टिकेत ने ब्रिजभूशन की गिरफतारी नहीं होने पर उठाय सवाल कहा पहलवान निराश ना हो उसकी लड़ाई लड़ी जाएगी। कुश्टि संग्य पूरवाध्यक्ष ब्रिजभूशन शरन सिंग का बयान रेसलर्स बार बार अपनी मांग बदल रहे हैं उनको जांच का इंतजार करना चाहिए। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर की रेसलर्स से अपील जांच पूरी होने का करें इंतजार चाशिट फाइल होने के बाद उचितकारवाई होगी। दिली में महिला पहलवानों के प्रदर्शन पर केंद्रे मंत्री मिनाक्षी लेखी का बयान इस देश के परंपरा है कि कानून व्यवफ्था के तहर्त चीज़ों के पैसले होते हैं। ब्रजभूशन को लेकर बोले का पिलसिबल लगता है जांच एजनसियों को गिरफतारी नहीं करने का आदेश दिया गया है। पुष्प कमल दहल प्रचंड सुभा दस बजे जाएंगे महाकालेश्वर के मंदिर विधिविधान के साथ करेंगे पूजार्शन। कमल दहल प्रचंड ने फिश शुक्रवार को माफ कीजिगा गुरुवार को मीले प्रधान मंत्री मोदी हैतरबाद हाउस में हुई मुलाकात चार दिनों के भारत दौरे पर आये हैं प्रचंड। भारत नेपाल के बीच कई शेत्रों में समझोते हुए साइन दोनों देशों के प्रधान मंत्री की मौजूद्गी में किये गए हस्ताक्षर। पिएम मोदी ने साल दोहफर 14 के नेपाल दौरे को किया याद कहा तब मैंने भारत नेपाल सुंबधों के लिए दिया हिट फॉमिला हिट का मतलब हाई वे आई वे क्रांस प्रधान में के बीच पिएम के बीच मोदी चाथ दिपक्षिय बूद्ग को मजबूत करने पर हु रेल्वे की कुर्था बीचलपुरा खंट की योजना का भी अनावरण दोनों प्रधान मंत्रियों ने बतनाहां से नेपाल कस्टम घ्याज तक भारतिय रेल कार्गो ट्रेन को दिखाए हरी छंटी महराश्र के सीम एकनाथ शिंदे से मिले एंसीपी चीफ शुरत पवार मराथा मंदिर संस्था के अमरत महुतसफ कारिक्रम का दिया ने मंत्रण महाराज के मुखे मंतरी एकनाच शुंदे का बयान 12 जून को होने वाली विपक्ष की बैठक पर बोले संजर राउत पतना जाने के बारे में सोच रहे हैं 2024 में चाहते हैं बदला 12 जून को विपक्षी दलों की बैठक में हिस्वा लेगी कॉंग्रेस जैराम रमेश का बयान राजसान में बिजली फ्री पर मायावतिक आटैक कहा ये चुनावी छलावा महेंगाई को देखते हुए पांच साल पहले ये करना चाहिए था बिहार की डेपिटी सीम्केजर स्वी आदफ का बयान मंदिर से अधेक अस्पताल बने हम चाहते हैं कि साल नौजवान चिक्षा स्वाफ तबे रोजगारी पर हो बात हमने इस मुद्धे पर पहले भी जेपिसी से जांच कराने की मांग की है आने वाले मौनसुन सत्र में भी जेपिसी की मांग की जाएगी पटना में बहरिया की डीपिएस वर्ल्ड स्कूल में कैंपस में लगी आग भीशन आग धुदू कर उठी लप्टे आग लगने के बाद पूरे कैंपस में मची अफरा तफरी काफी दूर से दिखाई दी आग की लप्टे दमकल की कई गारियों ने कड़ी मश्रकत के बाद आग पर काबू पाया हाथसी की बजहों की जांच जारी लुद्याना के ताजपुर रोड इलाके में रंगाई की फैक्टरी में लगी आग आग आसमान में उठा धुए का गुबार आग लगने की घटना के बाद मची दहशत दमकल की पांच गारियों ने पाया काबू मतरा में तालाब से चपपल निकालने के दौरान बड़ा हाथसा तीन बच्चों की हुई मौत वोताखोरो की मदद से सुभी को बाहर निकाला गया शवब को पोस मौचम के लिए भीचा गया प्रशासन ने पीरित परिवार को हर संभा मदद का दिया भरोसा तीनों बच्चे सगे भाई थे देलंगाना के खमम में दो सब्ड़कात से नावालिक समीट पांच लोगों की मौत एक घायल कौनी जिरला हाथसे में एक परिवार के तीन लोगों ने गवाई जान बस्ती में बी-फार्मा और बी-ए-स-सी नर्सिंग कोर्स में प्रवेश के नाम पर फरजी वाडे का आरो प्रशासन के खिलाव चात्रों ने किया विरोध प्रदर्शन डेम ने बताया बस्ती में 6 मानिता प्राप्त संस्थाने इसके लाबा दूसरे संस्थानों के खिलाफ होगी कारवाई मॉंबई में अपना कर्ज चुकाने के लिए एक शक्स ने खुद किया परण का जूटा ना टक किया परिवार से मागी फिरोती पुलिस ने किया गिरफता शिकायत मिलने के बारा घंजी के भीतर पुलिस ने शक्स को ढून निकाला पुछताच के दोरान बताई पूरी कहानी तमिलनाडू में इंडियन कोस्ट गार्ड ने समंदर के भीतर से करोडों का सोना जब्त किया मननार इलाके में चलाया गया इंडियन कोस्ट गार्ड का स्पेशल ऑपरेशन तरक्षकों डियाराई और कस्टम के टीम ने 32 किलों से ज्यादा सोना जब्त किया तसकरी करड़ाया गया था बासवार में कीमत करीब 20 करोड ठरदवार में भारी मात्रा में कच्ची शराब की भर्टियों को किया गया नश्ट पूलिस प्रशासन ने चलाया ब्ध्या जिला अधिकाली के निर्देश के बाद आक्शन अवय्ड भर्टियों को नश्ट करने का काम रहेगा जारी जहां भी अवैद तरीके से बेची जा रही है शराव, वहां भी होगी कारवाई प्रशासन की तरफ से आया बया 1981 में इदलितों की हत्या मामले में आरोपियों का आज जीवन कारवाव दफ में फिर नौ आरोपियों की हो चुकी है मौत फिरोजबाद जिले का मामला 2000 के नोट बदलने के मामले में जल्द सुनवाई करने वाली आचेका को सुप्रिम कोर्ट ने किया खारे जो समा वेकेशन का दिया हवाला जब्रन वसूली के मामले में लौरंस विश्णोई की बड़ी मुश्किल साकेत कोर्ट ने दफ दिन तक दिली पुलिस की रिमांट पर भीजा केंद्री गिरे मंत्री ने कहा मनिपूर में कल से होगा पुलिस को कॉम्बिंग ऑपरेशन जिसके पास मिले हथियार होगा सखत एक्शन मनिपूर में हिंसा के बाद बड़ा प्रशावसनिक फेर बदल मनिपूर के नई डीजीपी बने राजीव सिंग मनिपूर में हिंसा की वज़ा से UPSC ने अभ्यारतियों को दिया ओफर दिली कॉलकता मिजोरम नगलेंड समेत साच जगाहों परचुन सकते हैं सेंटर कानफुल में बड़ा गर्मी का कहल लोगों की बड़ी बरिशानी हुवनेश्वन में पूलिस विभा की बड़ी पहल कानून विवस्ता बनाये रखने के लिए हाई परफॉर्मेंस वाले GPS-less ड्रोन को किया गया शामें पांच सो मीजर की उचाहिता गुर सकता है ड्रोन हवाई निग्राली में होगा ड्रोन का इस्तमाल हैदरबाद में तेलंगानस थापना दिवस के मौके पर हैदरबाद में कारे क्रम केंद्रे मंत्री जी किशिन रेडी ने फैराया ते रंगा का तासियान भारत व्यापार और निवेश को बढ़ाने पर हुई चर्चा पश्यम बंगाल के मुख्य मंत्री मम्ताब एनर्जी का दिखा अला गंदाव कोलकता में मोटिस साइकल पर पीशे बैठ कर खूमी श्री राम जन्मभूमी तीर्थ शेत्र ट्रस्ट के महासचिफ करती है करनाटक के चामराजनगर में एयर फोस का एयर क्राफ्ट क्रैश विमान में सवार दोनों पाइलेट सो रक्षित हाथ से की वज़ा की जांच जारी मध्यम दूरी के बैलस्टिक मिफाय लगनी एक का सफल प्रक्षे पढ़ा और इशा के अप्डल कलाम ट्वीप से लॉंच किया एयर मार्शल राजेश कुमार आनंद ने संभाला एयर ओफिसर इन चार्ज एड्मिस्ट्रेशन का पदभार रक्षा मंत्राले ने दी जानकार एनफी आटी ने देश्वी कक्षा की किताब से पिरियोटिक टेबल डिमोक्रिसी राजशनतिक पार्टी और लोगतंत्र के चुनौतियां शेप्टर को हटाया वाटसप ने एप्रिल दोहजाद तेईस की रिपोर्ट जारी की 98 लाग अकाउंट को किया गया बैं अमेरिका की राश्च्पती जो बाइडन के साथ हुआ हाथवा कोलराट्वमी एरफोर्स अकाटमी के खारिकरब में गिर पड़े बाइडन माशन देने के बाइड सीट की तरफ जाते वक्त राश्च्पती बाइडन का पैर सेंट बैग में फसा लड़ खड़ा कर नीचे गिरे बाइडन एरफोर्स के अधिकारियों ने राश्पती बाइडन को सहरा दे कर उठाया अकैडमी के ग्राजूशन सरिमनी में भाग लेने के लिए आये थे बाइडन सेंगल में फिर भड़की हिंसा विपक्ष के नेता उस्मान सोनको को भी दो साल की सजा सुनाय जाने के बाद शुरू हुआ बरोध प्रदर्शन सेंगल की अदालत ने उस्मान सोनको को युवाओं को भ्रष्ट करने के आरूप में सुनाई सजा लोगों ने की कई चकहों पर आगशन अमेरिकन अक्टर डेनी मास्टन को लोस एंजलेस के अदालत ने रेप के दो मामलों में दोशी करार दिया डेनी को 30 साल तक की हो सकती है सजा टेफला की सीओ एलन मास्क चीन के दोरे पर पहुंचे ए कम्यूनिस्ट पार्टी के सचेवर जेन युकून ने किया जोरदाल सुआकत जी एस्टी के कलेक्शन में मैं महिने में 12 फीसेदी की बढ़ोतरी एक लाग सतावन हजार करोट का हुआ कलेक्शन बात में मैने फेक्टरिंग स्टी की चांदी मही दो सार 23 मैनेफेक्टरिंग स्टीर ने एक तिस महीने की हुई ग्रोथ हासल ऑडो सेल्स में में के महीने में बडोतरी दर्ज एस्यूवी की बढ़ी मा भारत ने जीता जूनियर होकी एशिया कप का खिताब फाइनल में पाकिस्तान को 2-1 से दीशिकस भारत को 13 मिनिट में पहली कामियाबी अंगट बीर ने दिलाए यारिजित सिंग ने 20 मिनिट में दूशा गोल दागा पाकिस्तानी टीम के लिए एक मात्र गोलर 38 मिनिट में बश शरत अली ने किया पाकिस्तान को हरा कर भारत ने चौथी बाज जीता एशिया कप का किताब विश्व कप के लिए भी क्वालिफाई किया पाकिस्तान को हराने वाली टीम के हर खिलाडी को मिलेंगे दो दो लाक रुपे सपोर्ट स्टाफ को भी एक एक लाक रुपे देने का होके टीम ने एलान किया भारतिय टीम के लिए टेस्ट वंटे और टीटी तीनों फॉर्माट के लिए जरसी लाउंच डीटीसी के फाइनल में पहली बार नई चर्फ से पहने नज़वराएंगे खिलाडी एमेस धोनी के घुटने की सरजरी हुई सफल मुंबई के कोकिला बेन हॉस्पिटल में हुआ ओपरेशन आईपिल के मैच के दौरान हुए थे चोटे डीटीसी मुकालिफ से पहले ओवल में भारतिया टीम कर रही है जमकर प्रैक्टिस बीफिसी आई ने जड़े जा रहाने शुबमन गिल और सुरिकुमार यादव की तफ़ीर शेयर की पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष रमीन जिराजा ने की धूनी की जमकर तारीफ कहा आईपिल की सीजन 16 में धूनी के लिए याद रखा जाएगा आईपिल के लोग प्रियता दुनिया भर की टी 20 लीग से काफी आगया आईपिल के चेर्मेन अरुन धूमल का बयान आस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पॉंटिंग का बड़ा बयान कहा विराट पुजारा और शुबमन आस्ट्रेलिया गेंद बाजी की धज्या ओडा सकते हैं आउस्ट्रेलिया के पूर्व बलेबा स्मिथी औहेजन का टीम इंडिया को सुचा भारते खिलाडी रिज़्ल्ट की पर्वा किये बिना WTC final खेले आस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान ऐरोन फिंचXT नहीं कहा भारत के लिए स्टीव स्मित और अस्ट्रेलिया के खिलाब विराज कोहली को जल्दी आउट करना एहम होगा सुनिल का वफकर निकाहर डबली टीसी फाइनल में पुजा रहा होगे अस्टेर ऑल इंग्लिंड चैंपियन चौथे वरिय चीन के लीशिफाइंग को हराया कोटर फैनल में एंट्री राउंड ओफ सोला में किरन जोज ने मलेशिया मास्टर्स के फाइनल वेंग होंग यांग को हराया अंतिमाठ में बनाई जगा में इंडोनेशिया की जोड़ी ने रोमाचक में दरज की जीफ भारतिय पहलबान मंजीत ने युनाइट वर्ल्ड रेफलिंग प्रती होगे ता में कासी जीता प्रदर्शन कारियों ने टेस्ट खिलने जा रहे इंग्लेंट की टीम की बस रोकी लॉद्स में चल रहा है टेस्ट आईपियर ट्रोफी लेकर तिरुपती मंदर पहुंचे फ्री अफके के मालकश्री निवासन चेनए के पांच भी टाइटल जीतने के बाद हुई विशेश पूजा सौथ के सूपस्टा महेश बाबु के फिल्म गुंचूर कारम का टीसर रिलीज महेश बाबु का सुबरदफ्त राउट ही लोकाया सामने सूपस्टार रजनिकान तो तमन्ना की आगामी फिल्म जेला की शूटिंग हुई पूरी 10 अगस्त को देश भर की थेटर्स में होगी रिलीज इंद और गॉरफ दिबस में दिखे आदी पुरुष की धूम जाय श्री राम गाने पर हुआ शांदार लेफर एंड फांड शो एक्ट्रेस परिनिती चोपड़ा ने स्टूडियो के फर्स्ट पर बैट कर गाया गाना गाना सुनकर फैन्स हुए इंप्रेस परिनिती को बताया रॉक स्टार देले के चंदपत मार्केट में सारा ने खरीता जुमका विकी कोशल ने भी शॉपिंग की हाई हील्स और सारी पहन कदेसी वुमेन ने किया ब्रेक डांस महिला के जबरदस्त मूव्ज देखकर लोग हुए था सोशल मीडिया पर एक शक्स का पांडोसा बनाते हुए वीडियो वारल युवा कटोसे के उपर मक्कन पान और सूखा मेवा मिलाता नज़र आया